Hello students, first class. आज अपने पढ़ेंगे चैप्टर नंबर नाइन, लिंग, जो अपने इंग्लिश में जिसको जेंडर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? जेंडर। आइए अपने पढ़ते हैं लिंग। जिन शब्दों से पुरुष अथवा स्त्री जाति का बोध हो, जिन शब्दों से पुरुष अथवा स्त्री जाति का बोध हो, उन्हें अपने लिंग कहते हैं। जैसे लड़का, लड़का का लिंग क्या होगा? लड़की। जैसे बॉय, बॉय का लिंग इंग्लिश में जेंडर क्या होता है? गर्ल। फादर का मदर, वैसे हिंदी में पापा का मम्मी। प्यारे बच्चों, ऊपर बने चित्रों में आपने देखा लड़का तथा पापा शब्द से पुरुष जाति का पता चल रहा है। आपको पता है ना लड़का क्या है? पुरुष जाति। और पापा क्या है? पुरुष जाति, यानी कि ये पुल्लिंग है। और लड़की और मम्मी ये दोनों क्या है? स्त्री जाति। क्या है? स्त्री जाति। तो अपने को नाम से ही पता चल रहा है कि पुरुष जाति कौन सी है, स्त्री जाति कौन सी है। लिंग के दो भेद होते हैं, कौन कौन से? पुल्लिंग और स्त्रीलिंग। लिंग के दो भेद होते हैं, पुल्लिंग और स्त्रीलिंग। तो शेर का स्त्रीलिंग क्या होता है? शेरनी। घोड़ा का घोड़ी, भाई का बहन, पति का पत्नी, चूहा चूहिया, हाथी हथीनी, बूढ़ा बुढ़िया, धोबी धोबिन, बेटा बेटी, नाना नानी, बंदर बंदरिया, मोर मोरनी, राजा रानी। तो स्टूडेंट्स, आपने पढ़ा है ये कुछ जो पुल्लिंग और स्त्रीलिंग शब्द जो दिए हुए हैं उनको, तो अपने को इसकी डेफिनेशन याद करनी है, जो कि बिल्कुल सिंपल सी लैंग्वेज में है। जिन शब्दों से अपने को पुरुष जाति अथवा स्त्री जाति का पता चलता है या बोध होता है, कुछ भी बोल सकते हो आप, तो उन्हें अपने लिंग कहते हैं। तो स्टूडेंट्स, आप इसको लर्न करेंगे, बाकी की इसकी एक्टिविटी हम आपको नेक्स्ट वीडियो में करवाऊंगी। Okay students, bye.